और अब बड़ी खबर आ गई है, बड़ी खबर आ गई है बिहार की सियासत की सबसे बड़ी Breaking News, Nitish Kumar ने इस्तीफा दे दिया है।
तरीके से दोबारा मुख्यमंत्री नीतीश
ये बड़ी खबर, थोड़ी देर पहले वो सीएम आवास से निकले, राजभवन की तरफ रवाना हुए और अब ये खबर आ गई है, नीतीश कुमार ने इस्तीफा दे दिया है। यानी कर कंफर्म अटकलें अफवाहों का दौर खत्म हो चुका है। नीतीश कुमार दोबारा बीजेपी का दामन थामकर फिर से सरकार बनाने जा रहे हैं और आज ही शपथ ग्रहण समारोह है, जैसी खबरें सामने आ रही हैं। अभी तक जो सबसे बड़ी अपडेट, सबसे बड़ी सियासी खबर, नीतीश कुमार ने एक बार फिर मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। हालांकि दोबारा वो कुछ ही घंटों बाद दोबारा मुख्यमंत्री बन जाएंगे, लेकिन ये कह सकते हैं एक बार फिर नीतीश कुमार ने पलटी मारकर बिहार की सियासत में एक नया अध्याय और लिख दिया है। एक बार फिर से बीजेपी के साथ मिलकर नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। कुछ महीनों तक आरजेडी के साथ मिलकर मुख्यमंत्री रहे, यानी नीतीश कुमार आज भी बिहार की सियासत की धुरी और केंद्र बिंदु बने हुए हैं। तो अब बड़ी खबर आ गई है, बड़ी खबर आ गई है बिहार की सियासत की सबसे बड़ी Breaking News, Nitish Kumar ने इस्तीफा दे दिया है।
तरीके से दोबारा मुख्यमंत्री नीतीश।
ये बड़ी खबर, थोड़ी देर पहले वो सीएम आवास से निकले, राजभवन की तरफ रवाना हुए और अब ये खबर आ गई है, नीतीश कुमार ने इस्तीफा दे दिया है। यानी कर कंफर्म अटकलें अफवाहों का दौर खत्म हो चुका है। नीतीश कुमार दोबारा बीजेपी का दामन थामकर फिर से सरकार बनाने जा रहे हैं और आज ही शपथ ग्रहण समारोह है, जैसी खबरें सामने आ रही हैं। अभी तक जो सबसे बड़ी अपडेट, सबसे बड़ी सियासी खबर, नीतीश कुमार ने एक बार फिर मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। हालांकि दोबारा वो कुछ ही घंटों बाद दोबारा मुख्यमंत्री बन जाएंगे, लेकिन ये कह सकते हैं एक बार फिर नीतीश कुमार ने पलटी मारकर बिहार की सियासत में एक नया अध्याय और लिख दिया है। एक बार फिर से बीजेपी के साथ मिलकर नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। कुछ महीनों तक आरजेडी के साथ मिलकर मुख्यमंत्री रहे, यानी नीतीश कुमार आज भी बिहार की सियासत की धुरी और केंद्र बिंदु बने हुए हैं।